उद्गम से मुहाने तक नदी की अवस्था को तीन भागों में बाट सकते हैं पहला युवा वस्था या उपरी भाग अपर कोर्स दूसरा प्रोढ़ा वस्था या मध्य भाग मिडल कोर्स तीसरा व्रिधा वस्था या निम्न भाग लोवर कोर्स पहला, यूवावस्था या उपरी भाग जब नदी उद्गम शेत्र से निकल कर परवतिय शेत्र में बहती है तो उसका वेग तीव्र होता है यहाँ इसके द्वारा कटाओ अधिक होता है इस अवस्था में तल का कटाओ अधिक वग तट का कटाओ कम होने से वी आकार की घाटी का निर्मान होता है इससे घाटी गहरी और सकरी होती जाती है नदियां अपने साथ कंकर पत्थर और चट्टानी टुकणों को लेकर आगे बढ़ती है दूसरा प्रोढ़ा वस्था या मध्य भाग नदि जब पहाडी भाग को छोड़ कर मैदानी भाग में प्रवेश करती है तब ढाल कम होने के कारण इसके जल की गती धीमी हो जाती है इससे नदि में भार वहन करने की शमता भी कम होती जाती है नदी इस भाग में किनारों का कटाव अधिक और तली का कटाव कम करती है जिससे नदी घाटी चोड़ी हो जाती है पानी का वेक कम हो जाने के कारण नदी पहाडी भाग से लाई गई बालू, बजरी, मिट्टी आदी को निशेपित कर जलोड़ पंख का निर्माड करती है पठोर चटान को नहीं काट पाती इस कारण नदी मुड़ती हुई सर्पाकार आकरिती में बहती है मैदानी भाग में जब बाढ आती है तब नदी का जल किनारों से उपर होकर बहता है और आसपास के शेत्रों में फैल जाता है यह पानी तटों से काफी दूर फैल कर अवसाद का जमाओ करता है यह जमाओ बाढ का मैदान कहलाता है यह मैदान उपजाओ होती है तीसरा व्रिधा वस्था या निम्न भाग इस अवस्था तक पहुचते पहुचते नदी की गती अत्यंत धीमी हो जाती है समुद्र से मिलने के पूर्व नदी अपने साथ लाए गए आवसादों को जमा करने लगती है निशेप के अवरोध से नदी कई शाखाओं में बट जाती है इस जमाओं से तिकोने मैदान का निर्माण होता है जिसे डेल्टा कहते है